हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome welcome to the new episode of EasternLord Gaming. तो आज हमारा ये नया सीरीज शुरू हो रहा है जिसका नाम हमने रखा है Weekly Gaming News Bulletin. तो हम कोशिश करेंगे कि हर हफ्ते में आपके पास gaming से रिलेटेड कोई ना कोई नई खबर, gaming डिवाइसेस से रिलेटेड कोई नई खबर या कोई भी gaming वर्ल्ड में जो चीज़ें हो रही हैं उससे रिलेटेड जो खबरें आपको इंटरेस्टिंग लगे, सारी नहीं बट टू द पॉइंट जो ज़्यादा हाईलाइटेड खबरें आपके इंटरेस्टिंग में रहे उसको हम आपके तक लाएंगे। तो आज इसका है पहला एपिसोड और विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम चलो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहली खबर है कि Sony PS5 की शॉर्टेज अभी भी बरकरार है, पिछले सालों भी बरकरार थी, इस साल बरकरार है। और क्या एज़ पर जो अभी लेटेस्ट इवेंट हुआ था सोनी का, उसमें जो बताया गया उसके अकॉर्डिंगली, न्यूज़ आर्टिकल्स के अकॉर्डिंगली PS5 की शॉर्टेज जो है वो 2022 तक जा सकती है। अब उसमें प्रॉब्लम क्या है कि जैसे आपने एक मेरा पीछे वीडियो देखा होगा कि जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे ग्राफिक कार्ड्स और सीपीयू चिप्स वगैरह की शॉर्टेज चल रही है, जिसमें सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज एक बहुत बड़ा रीज़न है। और वो सेमीकंडक्टर्स की जो शॉर्टेज है वो और भी एक्सपोनेंशियली इंक्रीज़ हो गई अभी कुछ टाइम पहले जब ताइवान में बहुत हाई लेवल पे ड्रॉट आए, मतलब अकाल पड़ा वहाँ पे, और, और जिसकी वजह से आ, जहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज़ जो हैं लाइक TSMC, सेमीकंडक्टर्स बनाने वाली जो मेजर कंपनी है, जो AMD को और एनवीडिया को जैसी कंपनीज़ को सेमीकंडक्टर्स प्रोवाइड करती हैं ताकि वो अपने प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड बना पाएँ। तो और PS5 और Xbox जैसे जो कंट्रोल कंसोल्स हैं वो इन्हीं प्रोसेसर्स और ग्राफिक यूनिट्स को यूज़ करते हैं। तो उसकी शॉर्टेज होने की वजह से डेफिनेटली PS5 की शॉर्टेज के ऊपर इम्पैक्ट और भी ज़्यादा बढ़ गया है। एंड दैट इज़ वाई उन्होंने uh, एक स्टेटमेंट दी है कि शायद ये जो शॉर्टेज है 2022 के अर्लियर मंथ्स तक भी कंटिन्यूड रह सकती हैं। बहुत अच्छी खबर नहीं है, बट आई गेस ये चीज़ बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए सब कंसोल लवर्स के लिए तो बहुत बढ़िया रहेगा। ओके, तो हम चलते हैं दूसरी सबसे बड़ी खबर पे, और जो है सबसे बड़ी खबर कि भाई Battlegrounds Mobile India आने लगा है बहुत जल्दी भाई मोबाइल पे इंडिया में।
एक्चुअली ये है PUBG ही, बट उन्होंने इसका नाम चेंज करके Battlegrounds Mobile India कर दिया है, क्योंकि क्राफ्टन इंक जो इसका मेन कोर डेवलपर हैं इस गेम के, वो नहीं चाहते कि PUBG वर्ड यूज़ किया जाए और फिर से उनको कोई बैन का प्रोसेस फॉलो करना पड़े। तो अभी उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए इन्होंने Battlegrounds Mobile India का नया लोगो, नया ग्राफिक्स लॉन्च कर दिया है। ट्रेलर अभी इन्होंने फुल फ्लेज लॉन्च नहीं किया, होपफुली वो भी जल्दी आ जाएगा, पर जून 2021 में इसके trial first runs, early access runs हो सकते हैं शुरू। तो भाई बहुत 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 बढ़िया खबर है और PUBG लवर्स के लिए तो बहुत ही बढ़िया खबर है ये चीज़ के लिए। उसके बाद PUBG से ही रिलेटेड एक और खबर आई है कि PUBG लाइट जो कि अभी तक इंडिया में चल रही थी और बाकी जगह भी चल रही है, जो कि एक्चुअली फुल PUBG का लाइटर वर्जन है जहाँ पे लो स्पेक्स हैं सिस्टम के, मोबाइल के, तो वहाँ पे ये यूज़ होती थी। और अभी इंडिया में क्योंकि ये चाइना से किसी तरह से शायद इसका लिंक नहीं था, क्राफ्टन से डायरेक्टली लिंक था जो एक चाइना की कंपनी नहीं है, तो उसके कारण ये इंडिया में अभी तक चल रही थी। बट अब इसको भी परमानेंटली डाउन कर रही है क्राफ्टन इंक। रीज़न उन्होंने कोई स्पेसिफिकली बताया नहीं है क्यों कर रही है, क्या रीज़न है स्पेसिफिकली, पर मेरे अंदाजे के हिसाब से क्योंकि Battlegrounds Mobile India आने लगा है 2021 में जून में, तो उसकी ऊपर इसका इम्पैक्ट किसी तरह से भी ना पड़े, I guess उन्होंने तभी इसको हटाने का लिया है डिसीजन। और मेरे ख्याल से वो बहुत ज़्यादा पेक्यूलियर हैं कि वर्ड PUBG को तो वो हटा ही दें ताकि किसी भी तरह से वो बैन के चक्कर में ना पड़ें। तो ये थी अभी तक की तीन मेजर खबरें। अब चलते हैं नेक्स्ट खबर के तरफ जो है मोबाइल लवर्स के लिए अगेन भाई Rocket League एंड Battlefield जो बहुत ही सक्सेसफुल पीसी गेम्स हैं, कंसोल गेम्स हैं, वो आने लगी हैं मोबाइल पे। भाई बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स जो हैं मोबाइल gaming वर्ल्ड के जो पीसी पे सक्सेसफुल हैं वो आने लगे हैं मोबाइल पे। तो बहुत ही बढ़िया खबर है मोबाइल लवर्स के लिए, क्योंकि Rocket League ने बोला है कि वो अपनी बीटा टेस्टिंग शुरू कर देंगे जून 2021 में ही, और Battlefield मोबाइल आएगी, अर्ली एक्सेस मिलेगा जून थाउजेंड ट्वेंटी सॉरी जनवरी 2022 के आसपास। तो भाई मैं तो बहुत खुश हूँ कि भाई इतनी बड़े बड़े ब्रांड्स, और वैसे भी अभी एपेक्स लेजेंड होके गया, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ उसके साथ ही रिलेटेड है। तो आ, मोबाइल अब एक बहुत स्ट्रॉन्ग और इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है इन बड़ी बड़ी gaming इंडस्ट्रीज़ के लिए भी, जहाँ पे सक्सेसफुल ब्रांड्स अब मोबाइल पे एंटर करने लगे हैं।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट खबर पे है, वो है APEX Legends Mobile से। तो एपेक्स लेजेंड जैसे आपने अभी देखा कि अभी बीटा वर्जन टेस्टिंग मतलब बीटा वर्जन की उन्होंने प्री रजिस्ट्रेशन में टेस्टिंग करवाई थी, काफ़ी लोगों ने उसको इंडिया में खेला भी। तो अब उन्होंने डिसाइड किया है कि हम अर्ली एक्सेस देंगे प्री रजिस्टर्ड यूज़र्स को जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हुआ है, और वो प्री रजिस्टर्ड अर्ली एक्सेस शायद शायद कंफर्म नहीं है, but as per some news articles उन्होंने कहा है कि भाई मई 2021 के एंड तक, मतलब इस महीने के एंड तक मिल सकता है। और अगला हमारा आखिरी पड़ाव है, आखिरी न्यूज़ है हमारी xbox गेम पास से रिलेटेड। और आपको जब सबको जैसे पता है कि भाई xbox गेम पास जो है ना वो मेरा favourite you can say setup है। मैं सब पीसी यूज़र्स और गेम पीसी गेमर्स को बोलता हूँ कि भाई अगर आप गेम्स बहुत ज़्यादा पैसा एक्स्ट्रा नहीं लगा सकते या नहीं लगाना चाहते हैं तो आप xbox गेम पास को ख़रीदिए, सब्सक्रिप्शन को लीजिए। सब्सक्रिप्शन की जो प्राइस है वो वेरी करती रहती है 300 टू 600 के आसपास बीच में। I don't know अभी कितनी चल रही है, मैंने काफ़ी पहले का लिया हुआ है। तो पर मंथ की जो सब्सक्रिप्शन है थ्री हंड्रेड टू सिक्स हंड्रेड की होती है, बट उसमें हर बारी नई नई गेम्स एंटर करती जाती हैं, आपको काफ़ी गेम्स फ्री में खेलने को मिल जाती हैं। और अभी जैसे रिसेंटली xbox ने ई ए गेम पास ने ई ए प्ले के साथ उन्होंने अपना कॉन्ट्रैक्ट किया और काफ़ी ई ए प्लेस के नए नए टाइटल्स और बड़े टाइटल्स जो हैं अब आपको खेलने को मिल रहे हैं xbox गेम पास में फ्री टू प्ले। तो उसी के अंडर अभी जो नया बड़ा टाइटल आ रहा है वो है फीफा 21। फीफा 21 ई ए प्ले के अंडर xbox गेम पास में आ चुका है इंडिया में। इट इज़ डाउनलोडेड, आप चाहे कंसोल पे डाउनलोड कीजिए या पीसी पे डाउनलोड कीजिए। और एक और बड़ी चीज़ है कि Red Dead Online, Red Dead Online is one of the most successful games, वो इस महीने के एंड तक, मतलब मई एंड तक लॉन्च हो जाएगी xbox गेम पास के अंडर फ्री में डाउनलोड करने के लिए। तो भाई ये थी बहुत बहुत बढ़िया खबर xbox गेम पास यूज़र्स के लिए, और जो लेने के सोच रहे हैं तो भाई जल्दी जल्दी ले लो। तो इसी के साथ आज का बुलेटिन होता है समाप्त। उसी तरह हम लगे रहेंगे, नई खबरें आप तक लाते रहेंगे और मिलेंगे फिर से नेक्स्ट वीक। तब तक के लिए सेफ, बी सेफ इंडिया।